पुलों ने सदियों से काम किया है जोडने का कभी संस्कति को तो कभी लोगों को कभी संप्रदाय को तो कभी व्यापार को इसलिए विकास के कदम पटफुलों का नाता है अटूट भारत का खुबसूरत पुर्वोत तरक्षेत्र वरतमान सरकार के प्रयासों से प्रगती के पत पर है अग्रसर और अब ये क्षेत्र साक्षी बनने जा रहा है उन्नती के एक और शिखर का असम में ब्रह्म पुत्र नदी पर डिबरू घड से सतरह किलोमेटर दू बना है देश का सबसे लंबा रेल सह सडक पुल बोगी बीव ये ब्रह्म पुत्र नदी पर सबसे उंचाई पर है बना जिसकी कुल लंबाई है 4.94 किलोमेटर और लागत है 5920 करोड रुपए डबल लाइन डॉट गेज के साथ थ्री लेन रोड की विशेशता वाले इस पुल के निर्माण में ब्रह्म पुत्र नदी में हर साल आने वाली बाढ़ का रखा गया है विशेश ध्यान इसलिए दोनों छोर पर 9 किलोमेटर और 7 किलोमेटर बांध को उपर उखाने और मजबूत बनाने पर दिया गया जोग यह होगा भारत का एक मात्र ऐसा पुल जो पूरी तरह से स्टील कॉंक्रीट कॉंपोसिट गर्ड से है बना प्रतकालीन प्रधानमंत्री स्वर्गिय अकल विहारी बाजबई ने 22 अप्रेल 2002 को की थी इस पुल के कारे की शुरुआ लेकिन इसके काम में हो रहा था लगातार बिलम 2014 के बाद काम में आई अभूद पूर्बकती जब प्रधानमंत्री नरेंडर मोदी ने इस पर गिया विशेश ध्यान अडल जी के समय तरक्ती का बोया गया पुल रुपी बीच आज बना है भालदार बौधा रेल सह सडक पुल होने की कारण ये जोड़ेगा उत्तर और दक्षन छोड़ के 74 किलोमेटर रेल नाइप दोगी साथ ही दक्षन के NH 37 और उत्तर के NH 52 को भी ये जोड़ेगा पुल द्वारा जोड़ेंगे असम और अरुनाचल के साथ ब्रह्म पुत्र नदी के उत्तर और द इससे उत्तरी असम और पूर्वी अरुनाचल प्रदेश के सामाजिक आर्थिक विकास को मिलेगा पल उर्वोत्तर की बढ़ेगी वेल कनेक्टिविटी दिब्रुगड पहुचना होगा आसार जिससे गुआहाटी में कंजेस्चन होगा कब ये पुल भ्रह्म पुत्र के उत 250 किलोमेटर की दूरी कम करते हुए दिब्रुगड से इटा नगर तक प्रदान करेगा सीधा सडक संपर दिब्रुगड से वाया उत्तर छोर का अंतर वाया रंगिया 170 किलोमेटर होगा कब साथी दिब्रुगड से गुआहाटी वाया मोरन हाट की दूरी भी होगी 55 माल धुलाई यातायाद जो पहले होती थी फेरी से वो अब होगी बहुत आसान। पुल बनेगा पुर्वोतर भारत की जीवन ब्रेखा। अब रेलवे, नॉर्थीस्ट और विकास है एक पुल्सरे के पर आए। भारत के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी इस पुल को कर रहे हैं प्राश्टर को समर्पित जये है।